है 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 आप सभी लोग का अपने इस एजुकेशन चैनल पर स्वाववद करता हूं फ्रेंट्स आज हम लोग इस वीडियो में माइस ट्रिकल फार एजुकेशन नामा को लेशन के पैसेज नमर सेकेंड को अध्यन करेंगे फ्रेंट्स हम लोग जो है फिर्ट्स इस फ्रस्ट को पहले इसकी प्रिवेश्ट वीडियो में मैं इसको एक्सप्लैन किया है। इसका रृफरेंस बताया है इस वाल्त那 वालिवीडियो में हम लोग पैसे मभशन कर रहा है ले दो होगी सकता है कि आप की जो पैसे गए हों थोड़ा अलग हो यह जो यह पूरा पैसे मैंने लिख दिया है बहुत ज़्यादा बड़ा पैसे नहीं है छोटा सा पैसेज है पहले आए इसके हिंदी अर्थ को बता देता हूं तो फिर इसको रिफ्रेंस का आटेश और एक्सप्रेसों को समझा हूंगा रिफ्रेंस यहां लिखा कि दर फस्ट साइट आप दर लार्ज थी स्टोरे ब्रेक विल्डिंग करें कि उस तीन मंजिला इटो से बनी हुए बिल्डिंग का फर्श्ट साइट रथा अर्था प्रथम द्रिश्य सिम्ड ऐसे प्रपीत हुआ कि टू है रियोड़ेड मी कि उसने मुझे पुरस्कत किया हो या उसने मुझे मैंने सहन किया था इन और टू रीच दा प्लेज कुं अस्थान तक पहुचने मी यहां अंडर गाल का मतब हुटा है सहन करना इसने राट करा है कि उस तीन मंजिला इक विलेंग का प्रथम देश्य ऐसे प्रतित हो रहा था जैसे कि मुझे जो है उन सभी चीजों के लिए उन सभी पसानियों के लिए जो मैंने वहां तक कोशने के लिए स्थन किया है उसके लिए वह मुझे पुरस्खित कर रहा हूं कि इसका दृष्य सिंड ऐसे प्रत्रीत हो रहा था कि टू गीमी और न्यू लाइफ कि मुझे एक नया जीवन प्रदान क एक मां पृटर के हमकरता हूं कि एस पैसे का देखेंगे देखा है कि इस पैसे सब्सक्रेण नाम लिए जिसमें कि इस पैसेज, यह पैसेज, यह पैसेज, हैस बिन टेकन, लिया गया है, फ्रम तो पॉयम, मा इस्ट्रगल, सॉरी, फ्रम द लेशन, यह लेशन दहेगा, थे ड्यक्राटन दूहिए कि लिया गया है डियेग वाइसिंग्ण जो कि बुस्राइड वासिंग्टन दो लिखा गया है अब रिफेरेंस हो गया डिफेरेंस में लेस्का नाम लिखते हैं और और साथ रिइटर का नाम कें अब इसमें कॉंटेक्स्ट ने क्या करते हैं जो पैसेंज में जू राइए उसी हल्की ईगल तरि convention में क्या गया सैंज की इन इनพटप इस पैसे में इस पैसे में दिर रइंटिर राइटर वर्ण करता है इस पैसे में अपनी भावना का वेल जब ही रिस्ट रहें तर जब हां तर पहुचा एंड़ साही स्कूल बेलिग और फर्स ताइब और श्रपर्थम अपनी स्कूल बेलिंग को देखा इसमें चाना यह जा रहा है कि इस पैसेज में डिक्टर जो है अपनी भावना का वड़ाग करता है जब वो हैंटन पहुचा और सर्व प्रथम अपनी स्कूल की बिल्डिंग को देखा यह बार में फिर से स्टो इस नहीं करा हूं जयान से देखेगा रहा कि इन इस पैसेज में इस पैसेज में राइटर डिस्क्राइब राइटर वड़न करता है इस फिलिंग अपनी भावना का वे जब ही रिस्ट हैंट जो वह हैंट पहुचा एंड साहीज स्कूल बिल्डिंग अड़ फर्स ताइम और अपनी स्कूल की बिल्डिंग को प्रथम बार देखा अब नीचे है इस एक्स्प्लेनेशन में क्या करते हैं कि जो इसमें दिया गया है उसी को अपनी अपनी सरल भासा में उसको ब्यक्त करते हैं कुछ फिडिंग मीनिंग है तो उसको एक उसको भी एक्स्प्रेस करते हैं और उसके अधिकांस्ता यूज करते हैं कि जो जो वर् देखते हैं कि कैसे एक्स्प्रेंट किया गया है कि राकिव यह राइटर रिस्ट हैंटन जब राइटर हैंटन पहुचा एंच साहिस स्कूल बेलिंग और अपनी स्कूल की बेलिंग को देखा एड़ फर्स टाइम प्रथम बार ही बिकेम वेल ग्लैड वह बहुत प्रसंद हो जब राइटर जड़ है हैंटन पहुचा प्रथम पर आपनी स्कूल बेलिंग को देखा तो बहुत वेरी ग्लैड बहुत प्रसंद हो गया इट वासटी स्टोरिय ब्रीक बिल्डिंग यह जो यह जो थी ती स्टोरिय तीन मंजिला ब्रीक बिलिंग इटो की बिलिंग थी सब्सक्राइब और राइटर वाज सो ग्लैड राइटर इतना प्रसंद हुआ लाइट इतना प्रसंद हुआ दैट की ही फॉर्गेट और ही दुप्राइब कर दो बूद गया कि वह भूल गया कि फारगाट अलिस मिजरी मिजी मीजता एक दुख कि वो अपने सारे दुख को भूल गया एक पर इतना परसंद हुआ कि उपने सारे दुख को भूल गया फिर यह देखें स्रांग में फिर बता रहा हूं अप्तर सेंग इसको देखने के बार राइटर वास सो ग्लाइट इतना परसंद हुआ दैट की फारगे फारगाट ऑलिस मिजरी स्थ उपने सारे दुख को भूल गया जिसे ही फेस्ट जिसका उसने सामना किया था और वे टूरीच हेँटन हेटम पोशचने के लिए रास्ते में उन उन सारी दुखों को वह भूल गया जिस दुखों का उसने जो है पोशचने के लिए रास्ते में सामना किया था टरहीज़ा सींड ऐसा प्रतित हो रहा था ये हुआट की इट वास रिवारडिन की यह पु यह वेडिंग जो है राइटर को उसके सारे दुखों परसानियों और उसके स्वर्म के लिए उसको प्रस्कार दे रही हो कि फैल्ट डैट उसने महसूस किया कि इट वास प्रोडिंग हीम प्रशानियों प्रदान करना यह जोन परदान कर रहा है और यह पैसे रहा इसका क्या आरथा एंट लिए से कि कॉंटेक्स लिखा जाता है और एक्सप्रेशन कैसे किया जता है मैंने आपको इसको अच्छी तरसे बताया है और अचा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा और यह दिए अच्छा लगा हो तो लाइक सिस्क्राइब और शेकर जेए फ्रेंड्स थैंक यू